Famous YouTuber और Big Boss OTT 2 के winner Elvis यादव ने शो जीत कर इतिहास रच दिया वो अब Big Boss के इतिहास के पहले contestant रहे हैं जिन्होंने wild card होते हुए trophy अपने नाम कर ली हाला कि उनकी जीत पर काफी बहस बाजी भी हुई हाल ही में Elvis ने व्लॉग में खुला सा किया कि उनकी जीत असली थी या नकली Reality Show Big Boss OTT 2 खत्म हो चुका है लेकिन कई लोग है जो इस बात पर यकीन करने को तयार नहीं कि Elvis यादव ने शो जीत लिया है Elvis wild card contestant थे इसके बावजूद वो शो की trophy जीत गए ऐसा पहली बार हुआ है जब कोई wild card contestant बिग बॉस की trophy अपने नाम कर गया हो हाल ही में Elvis ने YouTube व्लॉग अप्लोड किया जहां उन्होंने haters को उनकी जीत पर संशे बनाये रखने के लिए जबाब दिया Elvis ने व्लॉग में अपने डेली routine को लेकर बात की इसी दोरान उन्होंने कहा कि बिग बॉस में winner को लेकर जो लड़ाई है उसे खत्म कर देना चाहिए वह जीत गए हैं अब बिग बॉस सत्रव पर focus करना चाहिए उनके साथ ही उनके दोस्त भी थे जिन्होंने Elvis आर्मी पर गर्व होने की बात कही Elvis ने गुजारिश की की बिग बॉस और टीटी दो के winner को लेकर चल रही बहसब खत्म कर देनी चाहिए दरसल Elvis यादव wildcard contestant थे शो को बीच में ज्वाइन करने के बाद world trophy अपने साथ ले गए हाला की कुछ fans ने अभिशेक मलहान को असली winner बताया अभिशेक शुरू से शो का हिस्सा रहे थे Elvis पर आरोख है कि उन्हें 70% वोट मिले थे इस पर Elvis ने अपने vlog के जरी उनके खिलाफ फेक न्यूजन फैलाने की बात कही उन्होंने कहा कि यह सारी बेकार बाते हैं जब तक डेटा रिवील नहीं हो जाता तब तक ऐसी बातों पर यकीन नहीं करना चाहिए Elvis यादव ने दो मिलियन से भी जादा मतों से अभिशेक मलहान को मात दी Elvis को 800,9975 वोट मिले जबकि अभिशेक की टोटल वोट चेहसो, 98,365 थे वही मनीशा रानी, मनीशा रानी, सेकन रनर प्रही फिलहाल आपकी क्या राय है इस खबर के बारे में हमें कमेंज में जरूर बताएं साथ ही अगर आप नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए